सब्सक्राइब करिए मेरे इस YouTube channel Ankit sir Shiva classes को और दबाइए घंटी ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।
हाँ तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे इस channel Ankit sir Shiva classes पर। दोस्तों रोज़ की बात फिर से मैं एक बार हाजिर हूँ GK QUIZ का पार्ट पंद्रह लेकर। दोस्तों जिस क्विज में मैं पचास क्वेश्चन आपको बताने जा रहा हूँ, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है इस थंबनेल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इस क्विज का सबसे पहला क्वेश्चन है कि चारुदत्त और वत्सना नामक नगरवधू की प्रेम कथा पर आधारित नाटक कौन सा है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा मृच्छकटिकम। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए कथनों पर कथनों का अवलोकन कीजिए। पहला है कि वे कैथोलिक चर्च द्वारा संत की उपाधि से विभूषित किए जाने वाले पहली भारतीय मूल की थी। दूसरा है कि 2009 में उनकी स्मृति में भारत सरकार ने सिक्के जारी किए थे। और तीसरा है कि सोलहवीं शताब्दी में गोसालो गार्सिया के बाद संत की उपाधि से विभूष विभूषित किए जाने वाली वे दूसरी भारतीय थी। आपका क्वेश्चन है कि यह तीनों कथन किसके संदर्भ में सही है। आप फिर से देख लीजिए क्वेश्चंस को कि नीचे दिए गए कथनों का अवलोकन कीजिए। ये तीन कथन दिए गए हैं, तीनों कथनों में ये किस पर कहा गया है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी। इसका सही आंसर होगा बी, संत अल्फोंसा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सेंट अल्फोंसा का जन्म 19 अगस्त 1910 को हुआ था। कैथोलिक चर्च द्वारा कैनोनाइज की जाने वाली वह पहली भारतीय थी। दोस्तों इस क्विज का तीसरा क्वेश्चन है कि अठारह में हिंदी को दूसरी आधिकारिक भाषा बनाने की मांग की गई थी, किस का जिस कारण हिंदू उर्दू विवाद उत्पन्न हुआ था। इस परिवर्तन का मुखर विरोधी कौन था? ऑप्शंस आपके सामने हैं सर सैयद अहमद खान, सैयद महमूद, मोहसिन उल मलिक या फिर मौलाना हाली। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ए, सैयद अहमद खान। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि अठारह में ब्रिटिश सरकार ने संयुक्त प्रांत की में मतलब कि संयुक्त प्रांत के हिंदू समुदाय की मांग को स्वीकार किया था। हिंदू समुदाय के लोगों ने हिंदू हिंदी को दूसरी आधिकारिक भाषा बनाने की मांग की थी। दोस्तों इस क्विज का चौथा क्वेश्चन है कि दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी का भारत में पहला सफल सत्याग्रह क्या कौन सा था? दोस्तों इसका सही आंसर होगा इसका सही आंसर होगा सी, चंपारण। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि महात्मा गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह 19 अप्रैल 1917 में शुरू किया गया था। इसका 19 अप्रैल 1917 में 19 अप्रैल 1917 में इसका शुरू किया गया था। इस सत्याग्रह का उद्देश्य नील की खेती करने वाले किसानों को न्याय दिलाना था। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है कि यूनान का प्राचीन नाम क्या था? सही आंसर होगा ए, हैलाज। यूनान का जो प्राचीन नाम था वो हैलाज था। इस क्विज का छठा क्वेश्चन है कि इटली के किस नेता की तुलना कूटनीति के मामले में बिस्मार्क से की जाती है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी, एमानुअल द्वितीय को। इसमें इटली जो मतलब मैं आपको कुछ बातें बता दूं कि इटली का एमानुअल द्वितीय की तुलना कूटनीति के मामले में बिस्मार्क से की जाती है। दोस्तों सातवां क्वेश्चन है कि स्विट्जरलैंड में धर्म सुधार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी, ज्विंगली ने। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि स्विट्जरलैंड में धर्म सुधार आंदोलन का नेतृत्व ज्विंगली ने किया था। दोस्तों इस क्विज का आठवां क्वेश्चन है कि तन्नी थराई राष्ट्रीय उद्यान किस देश में है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा सी, म्यांमार। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि तन्नी थराई जो है राष्ट्रीय उद्यान म्यांमार में है। इसका क्षेत्रफल जो है दो हज़ार बहत्तर, दो हज़ार बहत्तर वर्ग किलोमीटर है। यह सांबर हिरन, हाथी, भौंकने वाले हिरन, बाघ, तेंदुआ आदि का क्षेत्र है। दोस्तों इस क्विज का नौवां क्वेश्चन है कि सब्जी तेल भारत की सबसे बड़ी गैर तेल आयात वस्तु रही है। इस संदर्भ में कृपया निम्नलिखित कारणों पर विचार कीजिए। पहला है कि लाभकारी समर्थन मूल्यों के कारण भारत में खाद्य अनाज अधिक उगाया जाता है। दूसरा है कि भारत में तेल बीज की खेती ज़्यादातर बारिश वाले क्षेत्रों पर निर्भर है। और तीसरा है कि सब्जी के तेल का आयात लगभग प्रभावी रहा है। दोस्तों इस कथन पर विचार करके आपको बताना है कि इन कथनों में कौन सही है, मतलब कि केवल पहला सही है या दूसरा सही है या तीसरा सही है या दो कोई भी कोई दो सही है या फिर तीनों सही है। दोस्तों इसका सही आंसर होगा कि पहला और दूसरा सही है। आपको मैं बता दूं कि पहला और ये जो दूसरा दिखाई दे रहा है ये दोनों सही है।
दोस्तों, इस क्विज का दसवां क्वेश्चन है कि सार्वजनिक लेखा समिति का चेयरमैन कौन होता है? इसका सही आंसर होगा सी, लोकसभा अध्यक्ष। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सार्वजनिक लेखा समिति मतलब पीएसी का चेयरमैन लोक सेवा अध्यक्ष होता है। तो इस क्विज का ग्यारहवां क्वेश्चन है कि भारत की आज़ादी के बाद राज्यों के विलय के दौरान किस राज्य के शासक के फरमान को भारत सरकार ने सर संदेहपूर्ण वैधता का कानूनी दावा कहकर नकार दिया था? दोस्तों, इसका सही आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा बी, हैदराबाद के निजाम को। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आज़ादी के बाद हैदराबाद के निजाम ने स्वतंत्र रहने का फैसला किया था। भारत ने हैदराबाद के विलय के लिए काफ़ी प्रयास किए, परंतु सभी प्रयास असफल रहे। अंत में भारत सरकार ने सैन्य ऑपरेशन ऑपरेशन पोलो लॉन्च किया था और 17 सितंबर 1947 को हैदराबाद के निजाम की सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया था। तो इस क्विज का बारहवां क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक काल में प्रमुख कौन थे? आपके ऑप्शन सामने हैं। इसका सही आंसर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी, मतलब कि पुरोहित, सेनानी और जैमिनी सभी जो थे वो प्रमुख होते थे ऋग्वैदिक काल में। तो इस क्विज का तेरहवा क्वेश्चन है कि वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया था? आपके पास सामने ऑप्शंस हैं कि Lord Lytton, Lord Mayo, ला, लॉर्ड डलहौजी या फिर लॉर्ड हार्डिंग। दो, दोस्तों इसका सही आंसर होगा A, Lord Lytton. Lord Lytton जो है इसका सही आंसर होगा। मैं आपको बता दूं कि लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 के दौरान भारत के वायसराय थे। 1876 से 78 के अकाल को सही ढंग से न संभाल पाने के लिए उनकी कड़ी आलोचना की गई थी। उन्होंने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम व शस्त्र अधिनियम 1878 पारित किया था। दोस्तों इस क्विज का चौदहवा क्वेश्चन है कि हिजरी संवत का प्रारंभ कब से माना जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ए 622 ईस्वी से इसका प्रारंभ माना जाता है। दोस्तों इस क्विज का पंद्रहवा क्वेश्चन है कि मिजोरम की फांगपुई को अन्य किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी ब्लू माउंटेन। आपको मैं बता दूं कि फांगपुई को ब्लू माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। यह मिजोरम में इक्कीस सौ सत्तावन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह मिजोरम के लानगतई जिले में स्थित है।
दोस्तों, इस क्विज का सोलहवां क्वेश्चन है कि चर्यापद की रचना किसने की थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। इसका सही आंसर होगा बी, महासिद्ध ने चर्यापद की रचना की थी। यह दस दसवीं शताब्दी में यह रचना हुई थी और यह एक बौद्ध ग्रंथ है। इसकी रचना महासिद्ध ने की थी और इसकी रचना पाल वंश के दौरान की गई थी। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि ओरंग राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? इसका सही आंसर होगा बी, असम में। इसका सही आंसर होगा बी, असम में। आपको मैं बता दूं कि ओरंग जो राष्ट्रीय उद्यान है असम के दर्रांग और सोनितपुर जिले में ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में है। दोस्तों, इस क्विज का अठारहवां क्वेश्चन है कि स्वेज नहर भूमध्य सागर को अन्य किस सागर से जोड़ती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, लाल सागर, मृत सागर, कैस्पियन सागर या फिर श्वेत सागर। दोस्तों, इसका सही आंसर होगा ए, लाल सागर। इसका सही आंसर होगा ए, लाल सागर। मतलब कि जो स्वेज नहर है वो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। दोस्तों, आपको बता दूं कि स्वेज नहर मिस्र में स्थित है। इसकी कुल लंबाई जो है वो एक सौ तिरानवे किलोमीटर है। इस नहर का कार्य 25 सितंबर अठारह सौ उनसठ को शुरू हुआ था। 17 नवंबर अठारह सौ उनहत्तर को यह नहर बनकर तैयार हो गई थी। तो दोस्तों, उन्नीसवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अमेरिका का सबसे बड़ा नदी प्रवाह तंत्र कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका ऑप्शन सही होगा सी, मिसिसिपी। मतलब कि अमेरिका की 41 परसेंट नदियां इस प्रवाह तंत्र से संबंधित है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां जो हैं अरकंसास, इलिनॉइस, मिसौरी, ओहियो और लाल नदी है। दोस्तों, इस क्विज का बीसवां क्वेश्चन है कि अठारह सौ तिरासी का पेरिस समझौता किसके संरक्षण से संबंधित था? इसका सही आंसर होगा बी, बौद्धिक संपदा। बौद्धिक संपदा से जो है वो अठारह सौ तिरासी का पेरिस समझौता संबंधित था। दोस्तों, आपको बता दूं कि यह समझौता जो है 20 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को हुआ था। दोस्तों, इस क्विज का क्या इक्कीसवां क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी के अनुसार उनके जीवन में त्वरित एवं व्यवहारिक परिवर्तन किस पुस्तक को पढ़ने से आया था? फिर से सुन लीजिए, महात्मा गांधी के अनुसार उनके जीवन में त्वरित एवं व्यवहारिक परिवर्तन किस पुस्तक को पढ़ने से आया था? दोस्तों, इसका सही आंसर होगा डी, अनटू this last. दोस्तों आपको मैं बता दूं कि अनटू this last जो है वो पुस्तक जॉन रस्किन द्वारा लिखी गई है। यह पुस्तक पहली बार 1860 में प्रकाशित हुई थी। इस पुस्तक में पूंजीवाद की कड़ी आलोचना की गई है। इस पुस्तक से महात्मा गांधी काफ़ी प्रेरित हुए और उन्होंने एक फर्म इंडियन ओपिनियन नाम से अपना अखबार शुरू किया। वहाँ भी सभी लोगों को बिना किसी भेदभाव के एक समान वेतन दिया जाता था। दोस्तों इस क्विज का बाईसवां क्वेश्चन है कि 1935 में इसका नाम संयुक्त प्रांत किए जाने से पहले आधुनिक उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? आप ऑप्शन आपके सामने हैं। ये सही इसका आंसर होगा दोस्तों सी, आगरा का व अवध का संयुक्त प्रांत। आपको मैं बता दूं कि आगरा व अवध का संयुक्त प्रांत 1902 से 1947 तक अस्तित्व में रहा। भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा इसका नाम संयुक्त प्रांत रखा गया। वर्तमान में यह क्षेत्र उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में है। दोस्तों इस क्विज का तेईसवां क्वेश्चन है कि मंडल कमीशन किसकी सरकार में बैठाया गया? आपके सामने ऑप्शन है, आप क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए कि मंडल जो कमीशन है वो किसकी सरकार में बैठाया गया? दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी, मोरारजी देसाई के सरकार में। मंडल कमीशन मोरारजी सरकार, मोरारजी देसाई की सरकार में नियुक्त किया गया था। इसमें ओबीसी के लिए 27% आरक्षण का प्रस्ताव था, जिसकी मंजूरी दे दी गई है। दोस्तों इस क्विज का चौबीसवां क्वेश्चन है कि जर्मनी में रक्त और लौह की नीति किसने बनाई थी? फिर से सुन लीजिए, जर्मनी में रक्त और लौह की नीति किसने बनाई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी, विक्टर हुगो ने। विक्टर हुगो ने जो है वो रक्त और लौह की नीति बनाई थी। दोस्तों आपको अब अगले क्वेश्चन की तरफ लेकर चलते हैं। दोस्तों इसका पच्चीसवां क्वेश्चन है इस क्विज का कि अली गौहर किस मुगल राजा को कहा जाता था? आप, आपके सामने ऑप्शंस हैं। इसका सही आंसर होगा सी, शाह आलम द्वितीय को अली गौहर कहा जाता था। दोस्तों इस क्विज का छब्बीसवां क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ नवीनतम सरकारी भाषा कौन सी है? फिर से सुन लीजिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की नवीनतम सरकारी भाषा कौन सी है? ऑप्शन आपके सामने हैं, रूसी, अरबी, चीनी या फिर स्पेनी। दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी, अरबी। आपको मैं बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र संघ की जो नवीनतम सरकारी भाषा है वो अरबी है।
दोस्तों, इस क्विज का सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि इंग्लैंड ने अमेरिका में बस्तियां बसाने की अनुमति कई कंपनियों को प्रदान की थी, उनमें मैसाचुसेट्स कंपनी को आज्ञा कब प्रदान की गई थी? आपके सामने ऑप्शंस हैं। इसका सही आंसर होगा ए सोलह सौ उनतीस ईस्वी में। आपको मैं कुछ बातें बता दूं कि इंग्लैंड में अमेरिका में सॉरी इंग्लैंड ने अमेरिका में बस्तियां बसाने की अनुमति कई कंपनियों को प्रदान की थी, उनमें मैसाचुसेट्स कंपनी को आज्ञा सोलह सौ उनतीस ईस्वी में प्रदान की गई थी। दोस्तों, इस क्विज का अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि विशिष्ट सापेक्षता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? आपके सामने ऑप्शंस हैं और इसका सही आंसर होगा ए अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। दोस्तों, आपको बता दूं कि अल्बर्ट आइंस्टीन जो थे वो 1905 ईस्वी में सापेक्षता के विशिष्ट सिद्धांत का प्रतिपादन किए थे। इस सिद्धांत के अनुसार जो कि E बराबर एम सी स्क्वायर होता है, इसमें आपको मालूम है कि जो E होता है वो एनर्जी होती है, C जो होता है प्रकाश का जो होता है गति होता है, और M जो होता है वस्तु का जो है द्रव्यमान होता है। दोस्तों, इस क्विज का उनतीसवां क्वेश्चन है कि निम्न में से क्या नेपोलियन की विधि संहिता का भाग नहीं था? इसका सही आंसर होगा डी धर्म विवाद संहिता। आपको बता दूं कि धर्म विवाद जो संहिता था वो नेपोलियन की विधि संहिता का भाग नहीं था। तो इस क्विज का तीसवा क्वेश्चन है कि नेपोलियन बोनापार्ट ने किस अंग्रेजी नौसैन्य अधिकारी के समक्ष वाटरलू में समर्पण किया था? फिर से सुन लीजिए, नेपोलियन बोनापार्ट ने किस अंग्रेज नौसैन्य अधिकारी के समक्ष वाटरलू में समर्पण किया था? दोस्तों, इसका सही आंसर होगा बी आर्थर वे, वेलेजली के समक्ष। दोस्तों, ये आपको मैं बता दूं कि जो अंग्रेजी नौसैन्य अधिकारी जो थे उनके समक्ष वाटरलू का में समर्पण किया था नेपोलियन बोनापार्ट ने, उनका नाम था आर्थर वेलेजली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस क्विज का इकतीसवां क्वेश्चन है कि प्रवरसेन प्रथम ने सभी शब्द त्याग किए थे, वो किस वंश का था? दोस्तों, इसका सही आंसर होगा ए वाकाटक। वाकाटक जो है इसका सही आंसर होगा। प्रवरसेन प्रथम ने सभी शब्द त्याग किए थे, वो वाकाटक वंश का था। तो इस क्विज का बत्तीसवां क्वेश्चन है कि गंगाई कुंड चोलपुरम की स्थापना किसने की थी? दोस्तों, इसका सही आंसर होगा राजेंद्र चोल प्रथम ने। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों इस क्विज का तैंतीसवां क्वेश्चन है कि कौन सी नदी में सर्वाधिक पानी है। आपके सामने ऑप्शंस हैं और इसका सही आंसर होगा बी, अमेजन नदी में सबसे ज़्यादा पानी है। ये जो अमेजन नदी है ये ब्राज़ील की एक नदी है जो जल की मात्रा के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी है। तो इस क्विज का चौंतीसवां क्वेश्चन है कि चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं। जो चावल की खेती है वो का उसका प्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा सी, बेलन घाटी से। आपको मैं बता दूं कि चावल की खेती, खेती के प्रथम साक्ष्य जो हैं वो बेलन घाटी से प्राप्त हुए हैं। यह स्थान उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में है। इलाहाबाद का नाम जान लीजिए, यहाँ से चावल के जो है पहले जो है सबसे पहला साक्ष्य प्राप्त हुआ है। दोस्तों इस क्विज का पैंतीसवां क्वेश्चन है कि lectures on the industrial revolution in England, फिर से देख लीजिए, lectures on the industrial revolution in England किसकी कृति है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए, टाइनबी। टाइनबी जो है वो इनकी कृति, टाइनबी की जो कृति है ये lectures on the industrial revolution in England है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दोस्तों इसकी क्विज का छत्तीसवां क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा का पहला नियमित अधिवेशन कहाँ हुआ था। और ऑप्शंस आपके सामने हैं सैन फ्रांसिस्को, न्यूयॉर्क, लंदन या फिर पेरिस। दोस्तों इसका सही आंसर होगा सी, लंदन। इसका सही आंसर होगा सी, लंदन। मतलब कि संयुक्त राष्ट्र महासभा का पहला जो नियमित अधिवेशन था वो लंदन में हुआ था। दोस्तों इस क्विज का सैंतीसवां क्वेश्चन है कि नवे गांव राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है। दोस्तों ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा बी, महाराष्ट्र में। आपको मैं बता दूं कि नवे गांव जो राष्ट्रीय उद्यान है वो महाराष्ट्र के गोंदिया जिले में है, गोंदिया जिले में है और 133.78 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में यह फैला हुआ है। इसमें अनेक प्रकार की मछलियाँ पाई जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पक्षियों की 209 प्रजातियाँ, सरीसृप वर्ग की 9 प्रजातियाँ और स्तनधारी जो है, स्तनधारी आपको मैं बता दूं कि उनकी जो प्रजातियां हैं वो 26 प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ बाघ, तेंदुआ, जंगली बिल्ली, भेड़िया, सियार इत्यादि पाए जाते हैं।
दोस्तों, इस क्विज का अड़तीसवां क्वेश्चन है कि किलिमंजारो पर्वत किस देश में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा सी तंजानिया में। इसका सही आंसर होगा सी तंजानिया में। किलिमंजारो पर्वत तंजानिया में स्थित है। और मैं आपको बता दूं कि यह 4900 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है, किलिमंजारो पर्वत। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है उनतालीस नंबर कि किस वर्ष वित्तीय क्षेत्र आकलन सी एफ एस ए पर समिति की स्थापना भारत सरकार और रिजर्व बैंक द्वारा की गई थी? इसका सही आंसर आप बताइए। इसका ऑप्शन आपके सामने है। चलिए, आपको नहीं पता है तो मैं बताता हूँ। इसका सही आंसर होगा बी 2006 में। आपको मैं बता दूं कि जो ये 2006 में जो है इस मतलब कि ये वित्तीय क्षेत्र आकलन जो है सी एफ एस ए पर समिति की स्थापना जो है भारत सरकार और रिजर्व बैंक द्वारा की गई थी। दोस्तों, इस क्विज का चालीसवां क्वेश्चन है कि कस्बा योजना समिति भारतीय संविधान के किस भाग में आती है? आपके सामने ऑप्शंस हैं और इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी भाग नौ ए में। दोस्तों, इस क्विज का इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि गुप्त काल में हल दंड या हलीवकर क्या था? गुप्त काल में हल दंड या हलीवकर क्या था? दोस्तों, इसको मैं आपको आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर होगा ए एक कर, मतलब कि जो एक कर था वो जो हल दंड और हलीवकर मतलब कि था। कहने का मतलब ये है कि हल दंड एक कर था जो कि हल पर लगता था और जो और शर्करा नीला नील बनाने वालों पर लगता था। जो हल दंड है वो हल पर लगता था और जो शर्करा नील बनाने वालों पर लगता था। तो इस क्विज का बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए बिंदुओं पर का अवलोकन कीजिए। पहला है कि लोक सेवा आयोग चार्ल्स एचिसन, लोक सेवा के लिए रॉयल आयोग ला, लॉर्ड एलिंग, एस्लिंग। तीसरा है कि विशिष्ट लोक सेवा के लिए रॉयल आयोग मतलब कि लॉर्ड विस्काउंट ली। ये तीन ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसमें आपको बत-, सही क्रम आपको लगाना है कि कौन सबसे पहले होगा, उसके बाद दूसरे नंबर पे कौन होगा और फिर तीसरे नंबर पर कौन होगा। इसका सही क्रम आपको लगाना है और आप लगा लीजिए। यदि आपको नहीं मालूम है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसका सही क्रम। इसका सही क्रम एकदम सही क्रम में लगा हुआ है। पहला जो है वो पहले क्रम में होगा, दूसरा जो है दूसरे नंबर पे होगा, तीसरा जो है वो तीसरे नंबर पे होगा। चलिए इसमें आपको कुछ बातें बता दूं ये कैसे होगा कि लोक सेवा आयोग का जो गठन हुआ वो अठारह ईस्वी में लॉर्ड चार्ल्स एचिसन की अध्यक्षता में किया गया था। फिर लोक सेवा आयोग के लिए रॉयल आयोग का गठन उन्नीस सौ बारह बारह में लॉर्ड इस्लिंग की अध्यक्षता में किया गया था। इस आयोग में 1915 में अपनी रिपोर्ट सौंपी। विशिष्ट लोक सेवाओं के लिए लोक सेवा आयोग का गठन 1923 में हुआ और यह जो है लॉर्ड विस्काउंट ली के अध्यक्षता में किया गया था। मतलब कि ये जो है सही है। दोस्तों, इस क्विज का तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन दो भागों में हुआ, जैसा कि आपको थंबनेल में देखने को मिला था। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए सूरत जो है, ए जो ए सूरत जो है ये सही है। भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो विभाजन है 1907 में सूरत अधिवेशन में हुआ था। पहले यह अधिवेशन नागपुर में आयोजित किया जाना था, लेकिन इसको सूरत में किया गया। दोस्तों, इस क्विज का चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि असम में स्थित बराक घाटी किस लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन आपके सामने है, पेट्रोलियम उत्पादन, चाय की खेती, बांस उद्योग। और इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी, बांस उद्योग। इसका सही आंसर होगा सी, बांस उद्योग, जबकि ये मैंने आपको गलत बताया हुआ है। चलिए दोस्तों माफ़ कीजिएगा, इसका सही आंसर होगा आपको बता दूं, ये होगा चाय की खेती, और ये जो है ऑप्शन ये जो है गलत है, ये जो है ये ऑप्शन आपके पास गलत है। इसका सही आंसर होगा चाय की खेती। असम में स्थित जो बराक घाटी है वो चाय की खेती के लिए प्रसिद्ध है। ये दोस्तों इस क्विज का 45 नंबर क्वेश्चन है कि भूगोल के अध्ययन में व्यवस्थित दृष्टिकोण की शुरुआत किसने की थी? ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा सी, अलेक्जेंडर हम्बोल्ट ने। भूगोल के अध्ययन में मुख्य रूप से दो दृष्टिकोण उपयोग किए जाते हैं, व्यवस्थित दृष्टिकोण और क्षेत्रीय दृष्टिकोण, जो कि अलेक्जेंडर वोन हम्बोल्ट ने शुरुआत की थी। दोस्तों इस क्विज का छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि माउंट कोजियस्को किस देश का सबसे ऊंचा पर्वत है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा सी, ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा पर्वत है, जिसका नाम है माउंट कोजियस्को। दो, दोस्तों जो ये माउंट कोजियस्को है ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स प्रांत में स्थित है और इसकी ऊंचाई जो है दो हज़ार दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर अट्ठाईस मीटर, दो हज़ार दो सौ अट्ठाईस मीटर की ऊंचाई पर है। दोस्तों इस क्विज का सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि रूबल किस देश की मुद्रा है? इसका सही आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है और मैं इसका इंतजार करूंगा। यदि आपको नहीं पता होगा तो अगले क्विज में इसका आंसर बता दिया जाएगा। दोस्तों इस क्विज का अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा पुरस्कार के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा हिंदी में सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है और मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। बी व्यास सम्मान जो है वो बिड़ला फाउंडेशन द्वारा हिंदी में सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए दिया जाता है। दोस्तों अब क्विज का उनचास नंबर क्वेश्चन है कि संस्कृत वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं, और इसका भी आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगा, इसका भी आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों इस क्विज का 50 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा समिति का सदस्य नहीं है जिसने अध्यक्ष और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति के संबंध में भारत के राष्ट्रपति से सिफारिश करती है। चलिए दोस्तों ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा दोस्तों डी केंद्रीय कानून मंत्री। इसका सही आंसर होगा डी केंद्रीय कानून मंत्री। नियुक्ति समिति के अध्यक्ष के रूप में प्रधानमंत्री लोकसभा के अध्यक्ष, गृह मंत्री लोकसभा में विपक्ष के नेता, राज्यसभा में विपक्ष के नेता और राज्यसभा में के उपसभापति शामिल हैं। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये था GK QUIZ का 50 क्वेश्चन। यदि दोस्तों आपको इसका नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है ANKIT SIR SHIVA CLASSES, उस पर जाकर जुड़ जाइए और इस नोट्स का पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएगा। दोस्तों तब तक के लिए मेरे को दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।